तो फाइनली Crown Jewel हो चुका है ख़त्म एंड जो हाइप थी वो क्या डिलीवर करे इस शो ने। Roman Reigns and Logan Paul का मैच होता है मेन इवेंट में, कुछ कमाल की चीज़ें हो गई इस मैच के अंदर and Brock Lesnar and Bobby Lashley भी आते हैं आमने सामने। अल्सो Bray Wyatt का भी होता है शो के ऊपर एक प्रोमो एंड होते हैं कमाल के मैचेस। तो क्या कुछ चीज़ें होती है Crown Jewel में, कौन जीता कौन हारा, सभी की विनर्स हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी कमाल की होगी, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते एंड बढ़ते हैं यहाँ पर से वीडियो की तरफ। Crown Jewel की ओपनिंग होती है Brock Lesnar and Bobby Lashley के मैच से। Bobby Lashlee एंट्रेंस अपने कर लेते हैं एंड पायरोस क्या आज कमाल के फूट रहे थे सभी के एंट्रेंस पर। इसके बाद Brock Lesnar आते हैं, रिंग के चारों तरफ घूम रहे हैं, लेकिन भाई अपने Bobby Lashely को कहाँ इंतज़ार हो रहा है। वो आते हैं स्टील स्टेप पर धक्का देते हैं, जिसके बाद रिंग में ले जाते हैं। रिंग के साइड पहले बाहर स्पीयर लगाते हैं, रिंग में जाते हैं, बेल बजती है, मैच स्टार्ट होता है, रिंग में स्पीयर मारते हैं, जिसके बाद ब्रॉक लेसनर बाहर चले जाते हैं, बैरिकेड पर स्पीयर मारते हैं, इसके बाद रिंग में ले जाते हैं, एक स्पीयर मारते हैं, ब्रॉक लेसनर किक आउट करते हैं, जिसके बाद ब्रॉक लेसनर को रिंग से बाहर धकेल देते हैं, फिर आउटसाइड में लड़ते हैं, रिंग में आते हैं, रिंग में आने के बाद ब्रॉक लेसनर सुपलेक्स सिटी में काउंटर करते हैं, इसके बाद ब्रॉक लेसनर पैकअप करते हैं, एफ फाइव लगाते हैं, लेकिन ब्रॉक Bobby Lashlee किक आउट करते हैं एंड इसके बाद एफ फाइव लगाते हैं और किक आउट होता है Bobby Lashely की तरफ से। लेकिन आखिर में हमें क्या थिंग दिखाई देती है कि यहाँ पर से ब्रॉक लेसनर जो एक एफ फाइव लगाने की कोशिश में, लेकिन उनको पकड़ लिया है एक होल्ड में एंड यहाँ पर से Bobby Lashely हमें जो यहाँ पर से सबमिशन मूव में फंसाते हुए दिखाई देते हैं। एंड इसके बाद क्या होता है कि गाइस ब्रॉक लेसनर एकदम जो है बेहोश होने की कोशिश में होते हैं, लेकिन वो होते नहीं है एंड यहाँ पर से हर्ट लॉक लगता है, लेकिन ब्रॉक लेसनर नीचे हो जाते हैं एंड Bobby Lashely के पूरे जो है बॉडी पर होते हैं वो एंड इसी का फ़ायदा उठाकर वो पिन कर डालते हैं and one two and three होता है एंड Bobby Lashely हारते हैं, ब्रॉक लेसनर जीतते। वैसे मुझे एंड थोड़ा ही डिसअपॉइंटिंग लगा। बाकी इसके बाद भाई Bobby Lashely तो है खड़े होते हैं एंड वो वो बहुत ही गुस्सा होते हैं इस चीज़ से एंड वो Bobby Lashely अटैक करते हैं लेसनर पर, लेसनर को अटैक करते हैं एंड यहाँ पर से वो फंसा देते हैं हर्ट लॉक में फिर एक बार एंड Bobby Lashely जो है यहाँ पर से जो है बहुत ही गुस्से में से वहाँ से निकलते हुए दिखाई देते हैं। एंड ओपनिंग अच्छी तो थी, लेकिन मैच के एंड ने मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंट किया। बाकी इसके बाद Damage Control आता है एंड इसके बाद Alexa Bliss एंड Auska का बैक स्टेज इंटरव्यू होता है, लेकिन तभी Alexa Bliss बात कर रही होती है तो तभी टाइटल पर वहाँ पर स्क्रीन पर Bray Wyatt का ग्लिच आता है एंड Alexa Bliss थोड़े से मतलब ऐसे अजीब टाइप से होती है, लेकिन वो कहती है छोड़ो उस चीज़ को एंड वो कहती है कि वो आज चैंपियनशिप को भी रिटेन करेगी एंड Bayley भी जो है चैंपियन नहीं बनेगी क्योंकि Bainca Belair भी चैंपियनशिप को रिटेन करेगी। Damage Control and Alexa Bliss and Asuka का मैच स्टार्ट होता है एंड यहाँ पर से काफ़ी अच्छा ही मैच दिखाई देता है। Alexa Bliss एंड आस्का को काफ़ी सपोर्ट मिलता है सऊदी के क्राउड की ओर से। एंड यहाँ पर से मूव्स काफ़ी अच्छे थे। एंड यहाँ पर से काफ़ी कमाल का मूव था जब जो है टॉप रो पर सभी ने मिलकर सोफा फ्लेक्स लगाया। एंड यहाँ पर से आखिर में क्या होता है मैच के एंड में जो है यहाँ पर से इयो स्काई एंड आस्का रिंग साइड पर लड़ रही है, जहाँ पर रेफरी उनको सेपरेट करने में लगी हुई थी। एंड तभी रिंग में Alexa Bliss टॉप रोप पर ट्विस्टेड ब्लिस मारने की कोशिश में थी, लेकिन तभी निकी क्रॉस अटैक करती है अपना फिनिशर लगाती है, जिसके कारण डकोटा काई पिन करती है and new women's tag team champions हमें मिलती हुई दिखाई देती है। एंड Damage Control बन चुकी है new women's tag team champions. इसके बाद शो के ऊपर होता है एक steel cage match Drew McIntyre and Karrion Kross के बीच। Drew McIntyre आते हैं, Kerrion Kross आता है, आते हैं, मैच स्टार्ट होता है, मैच काफ़ी अच्छा होता है। एंड एक्सट्रीम रूल से तो काफ़ी अच्छा ही मैच दोनों ने डिलीवर किया। Steel Cage Match की स्टिपुलेशन थी, पूरे पूरे इसका फ़ायदा इन दोनों ने लिया एंड काफ़ी स्ट्रक्चर का भी यूज़ किया। एंड यहाँ पर से मैकिंटायर के लिए थोड़ी फेवर में थी क्योंकि स्कारलेट यहाँ पर इंटरप्शन नहीं कर सकती थी। एंड यहाँ पर से हमें मैच के अंदर काफ़ी अच्छी दोनों की परफॉर्मेंस दिखाई देती है, लेकिन मैच के अंदर फाइनली अपने स्कॉटिश वॉरियर को विक्ट्री मिलती है। एंड इस वाले मैच के अंदर अपने जो स्कॉटिश वॉरियर Drew McIntyre है वो हमें Kerrion Kross को हराते हुए दिखाई देते हैं कमाल के Steel Cage Match के अंदर। इसके बाद जो नेक्स्ट मैच होता है वो होता है six man tag team action OC versus Judgement Day के बीच। एंड यहाँ पर से रिया रिप्ली भी होती है। एंड यहाँ पर से हमें आते साथ जो यहाँ पर से पहले तो स्टार्टिंग कार्ल एंडरसन करते हैं, फिर बैलर करते हैं, इसके बाद डोमिनिक को टैग मिलता है। डोमिनिक की परफॉर्मेंस आती है पहले उनके ऊपर अटैक होता है, बाकी मैच काफ़ी अच्छा होता है इसके बाद। एंड धीरे धीरे मैच बेस बना लेते हैं एंड काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। AJ Styles and Finn Balor भी फाइनली आमने सामने आते हैं, दोनों ने भी काफ़ी कमाल का परफॉर्मेंस दिया, लेकिन मैच के आखिर में एजे स्टाइल्स की टीम जीतने के लिए होती है, लेकिन गाइस फिलहाल जो है रेफरी देखता नहीं है। एंड गाइस यहाँ पर से जो रिया रिप्ली है वो एजे स्टाइल्स को जो है पटक देती है एप्रन पर एंड रिंग के अंदर फिन बैलर को डिगरा लगाते हैं, जिसके कारण जजमेंट डे की जीत होती है। एंड कुछ इस तरीके से आज हमें जो है फिन बैलर एंड उनकी जजमेंट डे जीतते हुए दिखाई देती है। ऑल्सो शो के ऊपर दो जायंट्स यानी कि मॉन्स्टर एंड जायंट यानी कि Omos एंड अपने Braun Strowman के बीच भी मैच दिखाई देता है, जो कि काफ़ी कमाल का मैच होता है, काफ़ी एंटरटेनिंग मैच होता है। एंड इस वाले मैच के अंदर यहाँ पर से हमें जो है Braun Strowman जो है पटक रहे हैं Omos को, ये काफ़ी बड़ी चीज़ लगी। एंड Omos भी जो है उठाकर पटक रहे हैं अपने Braun Strowman को। वैसे भी जो है ये दोनों काफ़ी हैवी वेट्स हैं एंड एक दूसरे को पटक रहे हैं, वैसे भी ये चीज़ नॉर्मल ही है इनके लिए। और मैच के अंदर अपने मॉन्स्टर Braun Strowman की हमें विक्ट्री होते हुए दिखाई देती है and monster of all monster यानी कि Braun Strowman इस मैच के अंदर हमें विक्ट्रियस होते हुए दिखाई देते हैं। एंड इसके बाद हमें शो के ऊपर जो Undisputed टैग टीम टाइटल्स है उनका भी मैच दिखाई देता है, जो कि होता है ऊसोज वर्सेस Brawling Broods के बीच। एंड मैंने जैसे कहा कि ये भी मैच एक अच्छा मैच हो सकता है एंड वैसे होता है एंड मैच काफ़ी अच्छा में दिखा देता है और ठीक ठाक से नॉर्मल मैच होता है। एंड इस वाले मैच के अंदर जो ऊसोज है उन्होंने अपनी अनडिस्प्यूटेड टैग टीम टाइटल्स को रिटेन किया और वुमेन्स चैंपियनशिप का लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मैच होता है जो कि होता है Bianca Belair एंड Bayley के बीच एंड ये काफ़ी कमाल का मैच होता है। Last women standing match stipulation काफ़ी कमाल की है एंड जिस तरीके से स्टिपुलेशन का यूज़ किया डेफिनेटली मैच एक अच्छा मैच होता है एंड जो है क्राउड वगैरह में भी आती है एंड काफ़ी अच्छा पूरे स्टिपुलेशन का use Bianca Belair and Bayley करती है एंड हमें इस वाले मैच के अंदर फ़िलहाल आखिर में जो जीत होती हुई दिखाई देती यहाँ पर से Bianca Belair की एंड अभी भी स्टिल Raw women's champion है Bianca Belair. अब बारी आती है उस थिंग की जो कि थी Bray Wyatt की एंड Bray Wyatt थे लाइव आज Crown Jewel में। Bray Wyatt क्या चीज़ें कहते हैं तो देखो यहाँ पर से Bray Wyatt हमें दिखाई देते हैं यहाँ पर से Crown Jewel के अंदर। Bray Wyatt उनके बारे में बात करते हैं, उनके पास के बारे में बात करते हैं, उनके कंट्रोल के बारे में बात करते हैं, किस तरीके से थिंग हो रही है। अंकल हाउडी की भी बात यहाँ पर होती है, वो चीज़ भी हमें सारी दिखाई देती है। यहाँ पर से ये जो पूरी चीज़ है वो बहुत ही एक प्रोमो भी था Bray Wyatt का, लेकिन थोड़ी बहुत क्रिप्टिक चीज़ें भी इसके अंदर हमें दिखाई देती हैं एंड ओवरऑल ये हमें चीज़ दिखाई देती है Crown Jewel के अंदर। शो का मेन इवेंट होता है वो होता है Roman Reigns versus Logan Paul के बीच। Roman Reigns आते हैं, Logan Paul आते हैं एंड क्राउड का काफ़ी कमाल का रिएक्शन आज सऊदी अरेबिया में होता है। दोनों के अनाउंसमेंट वगैरह होती है, मैच स्टार्ट होता है, जेक पॉल होते हैं, ब्लड लाइन भी Roman Reigns की होती है, लेकिन पॉल हेमन भी होते हैं वहाँ पर। लेकिन मैच स्टार्ट होता है, मैच काफ़ी अच्छा होता है। Logan Paul की परफॉर्मेंस मैं कहूँगा काफ़ी एक अच्छी थी और Logan Paul के काफ़ी अच्छे मूवसेट्स भी थे, हाई फ्लाइंग एक्शन वगैरह भी Logan Paul ने काफ़ी अच्छे इस वाले मैच में दिखाया। बाकी काफ़ी अच्छा मैच के अंदर मैं कहूँगा कि डिलीवर किया Logan Paul ने। Roman Reigns की वजह से भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आती है। Roman Reigns फिलहाल ऐसे लग रहे थे कि ये नॉर्मल सी बात है उनके लिए कि Logan Paul को हराना। एंड यहाँ पर से हमें मैच का जो एंड है, जो एंड है वो हमें दिखाई देता है Roman Reigns के विक्ट्री के द्वारा। एंड Roman Reigns इस मैच के अंदर हमें विक्ट्रियस होते हुए दिखाई देते हैं। एंड Roman Reigns हमें इस मैच के अंदर Logan Paul को हराकर सक्सेसफुली अपनी undisputed WWE Universal Championship को हमें रिटेन करते हुए दिखाई देते हैं। बाकी ये फिलहाल कुछ चीज़ें होती है आज के Crown Jewel के अंदर। वैसे आपको Crown Jewel कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। बाकी फिलहाल आज की वीडियो बस इतनी सी थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।